हेलो स्टूडेंट्स, एक बार फिर आपका स्वागत है हमारे YouTube channel IndiaOlddays में। देखिए स्टूडेंट्स, हमने पहले वाले वीडियो में जैन धर्म से संबंधित महत्वपूर्ण प्रश्न और उत्तर बताए थे और उसी का ही हमने दूसरा भाग एक और बनाया है, जिसमें भी हम आपको महत्वपूर्ण प्रश्न और उत्तरों के बारे में बताएँगे। तो देखिए, इस वीडियो में जैन धर्म से संबंधित सभी परीक्षा उपयोगी प्रश्न आपको बताए जाएँगे। देखिए स्टूडेंट्स, पहला क्वेश्चन है इसमें, जैन धर्म ने अपना प्रभाव सबसे अधिक कहाँ स्थापित किया? ठीक है, तो जैन धर्म का जो सबसे ज़्यादा अधिक जो प्रभाव है, जो विस्तार है, वह पश्चिमी भारत में हुआ। और जैन जैन ग्रंथ किस भाषा में लिखे गए? तो प्राकृत तथा संस्कृत दोनों में लिखे गए। तो देखिए स्टूडेंट्स, हम यहाँ पर आपको बता देते हैं कि जैन साहित्य अत्यंत ही विशाल है और यह अधिकतर अपभ्रंश, प्राकृत और संस्कृत भाषा में लिखा गया है। ठीक है, ज़्यादातर जो ग्रंथ है वो प्राकृत और संस्कृत में लिखे गए हैं। और ये बात भी आपको मैं यहाँ पे बताना चाहूँगी कि महावीर स्वामी की जो गतिविधियाँ हैं उनका प्रमुख केंद्र मगध रहा है। ठीक है, इसलिए उन्होंने अपने उपदेश लोक भाषा लोक भाषा अर्धमागधी में भी दिए हैं। ठीक है, अगला क्वेश्चन देखिएगा, उपासक जीवन के विधि निषेधों एवं आचार विचारों का संग्रह है, क्या कहलाता है? उवासक दशा। ठीक है, जैन धर्म ग्रंथों के टीकाकार कौन है? नेमिचंद्र सूरि। अगला क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से किस शासक वंश ने जैन धर्म को प्रश्रय दिया? परमार, प्रतिहार, चालुक्य और चोल। तो इनमें से सही आंसर आएगा चालुक्यों ने। जैन मठों को क्या कहा जाता है? तो जो जैन मठ थे उनको बस्ती कहा जाता है। जैन धर्म में इंद्रिय जनित ज्ञान को क्या कहा जाता है? तो जैन धर्म में इंद्रिय जनित ज्ञान को मति ज्ञान कहा जाता है। और हमने आपको पहले बताया है कि जैन धर्म में पांच प्रकार के ज्ञान बताए गए हैं। मैं आपको नाम बताऊंगी और ज़्यादा डिटेल से आपको देखना हो तो पहले वाले वीडियोज में देखिएगा। तो जैन धर्म में पांच प्रकार के ज्ञान कौन कौन से थे? मति ज्ञान, श्रुति ज्ञान, अवधि ज्ञान, मनःपर्याय ज्ञान और एक था आपका अंतिम ज्ञान जो कैवल्य ज्ञान था। ठीक है, जैन धर्म में किसे अनस्तिकाय तथा एक प्रदेश व्यापी द्रव्य माना गया है? वो है काल, समय। जैन धर्म है प्रत्ययवादी, निरपेक्षवादी, ईश्वरवादी, वस्तुवादी। तो जैन धर्म है वह है वस्तुवादी है। अब देखिए वस्तुवादी होता क्या है? तो वस्तुवादी एक सिद्धांत है। तो इसमें ये बताया गया है कि जगत या संसार जैसा दिखता है उसे उसी रूप में उसकी उसी रूप में सत्ता भी मानी जाती है। ठीक है, नए सिद्धांत किस सिद्धांत, किस धर्म से संबंधित है? तो जो नए सिद्धांत है वह जैन धर्म से संबंधित है। ईश्वरीय सत्ता के संदर्भ में जैन धर्म निम्नलिखित में से किसके करीब है? बौद्ध, चार्वाक, बौद्ध, चार्वाक एवं प्राचीन साख्य से। ठीक है, तो आ, मैं यहाँ पे आपको बताऊंगी कि जो जैन धर्म है वह ईश्वर के बारे में क्या कहता है। तो जैन धर्म है वह है ईश्वर के बारे में कहता है कि संसार है वह उसका सृष्टिकर्ता ईश्वर नहीं है और ईश्वर को वह मतलब सबसे बड़ा भगवान नहीं मानता। और जैन धर्म है वह ईश्वर के बारे में कहता है कि जो आत्मा जो आत्मा राग द्वेष से पूर्णतः रहित हो वही क्या है, ईश्वर है। और संसार संसार है, सृष्टि है, इसका निर्माता ईश्वर नहीं है। ठीक है, प्रसिद्ध जैन ग्रंथ लोक विभंग की रचना किसने की? तो लोक विभंग है, इसके रचयिता हैं मुनि सर्वनंदी। जैन संघ के ग्यारह गणधर का तात्पर्य क्या है? तो सबसे पहले तो मैं आपको ये बताऊंगी कि भाई गणधर होता क्या है। ठीक है, तो जैन दर्शन में प्रचलित एक उपाधि है गणधर। ज्ञान व दर्शन आदि धर्म के गण को धारण करता है वह गणधर कहलाता है। ठीक है, और जैन संघ में ग्यारह गणधर थे और महावीर स्वामी द्वारा विभाजित गणों के प्रधानों को ही क्या कहा गया है, ग्यारह गणधर। ठीक है, कुमारगुप्त प्रथम के समय शंकर नामक व्यक्ति ने किस तीर्थंकर की मूर्ति का निर्माण कराया? वो थे पार्श्वनाथ। ठीक है, गुप्तकाल में श्वेतांबर संप्रदाय का केंद्र कहाँ था? मथुरा और वल्लभी। किस अभिलेख से पता चलता है कि भद्र नामक व्यक्ति ने पांच जैन तीर्थंकरों की मूर्तियों की स्थापना कराई थी? काहोम का अभिलेख से। किस गुप्तकालीन महिला का मथुरा अभिलेख के अनुसार जैन मंदिर को दान देने का जिक्र हुआ है? हरि स्वामिनी। गुप्तोत्तर काल में वह कौन जैन आचार्य था जिसने जैन धर्म का भरपूर प्रचार प्रसार किया? वो थे हरिभद्र सूरी। प्रसिद्ध आचार्य हरिभद्र सूरी की रचना का नाम क्या है? अनेकांत विजय एवं धर्म बिंदु। ठीक है, प्रसिद्ध आचार्य जिनसेन किसके गुरु थे? तो जिनसेन वो अमोघवर्ष के गुरु थे। दसवीं शताब्दी के बाद किन राजवंशों ने जैन धर्म को संरक्षण प्रदान दिया या प्रदान किया? वो थे पश्चिम पश्चिमी चालुक्य एवं होयसल राज्यों ने।
प्रशस्ति संग्रह किस धर्म से संबंधित है? प्रशस्ति संग्रह जैन धर्म से संबंधित है। बौद्ध तथा जैन धर्म में असमानता क्या है? वो है आत्मा को लेके। तो बौद्ध धर्म क्या कहता है कि आत्मा नहीं होती, जबकि जैन धर्म कहता है कि जैन धर्म वो एक आत्मवादी धर्म है, वो बोलता है कि आत्मा होती है, ठीक है। जैन धर्म में मोक्ष या निर्वाण प्राप्ति के लिए क्या आवश्यक है? त्रिरत्न, ठीक है। जैन धर्म में संलेखना से क्या तात्पर्य है? जैन धर्म में संलेखना से तात्पर्य है उपवास द्वारा शरीर का अंत करना। तो जैसे एग्जाम्पल के तौर पर बताऊंगी, यहाँ पर आपको कभी-कभी पूछ लेते हैं, तो वो है चंद्रगुप्त मौर्य। इन्होंने श्रवण बेलगोला जो कर्नाटक में है, संलेखना से अपने शरीर का त्याग किया था। जैन संघ के सदस्य कितने वर्गों में विभक्त थे? जैन संघ के सदस्य चार वर्गों में थे, भिक्षु, भिक्षुणी और श्रावक, श्राविका, ठीक है। तो भिक्षु हैं वो तो थे जेंट्स लोग, भिक्षुणी हैं वो थी स्त्रियां, और श्रावक पुरुष थे, श्राविका महिलाएं थी। तो भिक्षु भिक्षुणी और श्रावक श्राविका में क्या फ़र्क है, क्या अंतर है? भिक्षु भिक्षुणी वो होते थे जो बहुत ज़्यादा कठोर नियमों का पालन करते थे, जैसे दिगंबर में करते हैं, ठीक है। और श्रावक श्राविका ये गृहस्थ लोग होते थे और जैन धर्म को के नियमों का भी पालन करते थे, जैसे श्वेतांबर में सरलता थी वैसे ही श्रावक श्राविकाएँ थे, ठीक है। तो इस प्रकार हमने यहाँ पर जैन धर्म से संबंधित कुछ महत्वपूर्ण प्रश्नों के बारे में पढ़ा। और नए नए वीडियोस देखने के लिए हमारे YouTube channel IndiaOldDays को सब्सक्राइब करें। धन्यवाद।